नमस्कार दोस्तो राजनिती की बातों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त धर्वेंदर कमारी दोस्तो चोदरी बंसिलाल के बाद अब हम एक नई कहानी शुरू कर रहे हैं और ये कहानी उस इंसान की है दोस्तों जिसको हर्याना की राजनिती में सबसे बड़ा सम्मान मिला और दोस्तों आप सब जानते हैं कि ताउ केवल उसी इंसान को कहा जाता है जिसका दर्जा बाप से बढ़ कर हो और हर्याना में ताव देविलाल की इतनी कहानियां सुनी कही जाती हैं दोस्तों कि आप सुनते रहें और मैं सुनाता रहूं तब भी क्या पता उमर भर खतम नहीं होंगी लेकिन इस सीरीज में हम ताव देविलाल की उन कहानियों को जानेंगे और उनको समझने की कोशिस करेंगे जो ताव देविलाल ने खुद अनुभाव की थी, खुद अपने मूँ से बताई थी ताव देविलाल का जीवन दोस्तों बहुत संगर्सों से भरा हुआ है और ताव देविलाल जी के जीवन पर बहुत सारी किताबें भी लिखी गई हैं लेकिन अधिकतर किताबें उस दोर में लिखी गई दोस्तों जब चोदरी ओम परकाश चोटाला जी हरियाना के मुख्य मंत्री होते थे और किताब लिखने वाले अधिकतर लोगों की मंसात चोदरी देविलाल के बहाने ओम परकाश चोटाला जी की नजरों में आना था नजदीकिया बनाना था इसलिए उन किताबों में से अधिकतर किताबों की कोई खास एहमियत नहीं है लेकिन कुछ किताबें हैं दोस्तों जो चोदरी देविलाल के ही दोर में लिखी गई और बहुत ज़्यादा परमानिकों किताबें हैं ताउदेविलाल पर जितने भी किताबे मैंने अभी तक पड़ी हैं उन में से डॉक्टर राजा राम जी की चोटाला से चंडिकट किताब मुझे बहुत अच्छी लगी है इसके अलावा जहाम जी की चीफ निस्ट्रो फरियाना, एसके मिश्रा जी की फ्लाइंग हाईवेज, ओम प्रकास पत्रकार की हरियाना की हर्दिस से डॉक्टर स्टी स्ट्यागी जी की पॉलिटिक सोब चोधर, थ्रीलाल सोब फरियाना, राम वर्मा जी की और केसी आदव जी की चोधरी देविलाल पर लिखी किताबें ऐसे किताबें जहाँ पर आपको बहुत परमानिक जनकरिया मिलती हैं और अगर मैं अपनी बात कहूं तो मैंने अपनी जिन्दगी में चोधरी देविलाल को केवल एक बार देखने का मुझे आवसर मिला टीवी पर तो बहुत बार आप सब ने या मैंने भी देखा हैं लिकने अपनी आँखों से एक बार देखने का आवसर जब मुझे मिला हुए थे और हमारे लिए उस समय चुदरी देविलाल और सुमो दोनों ही कोतुल का विषय होती थी क्योंकि हम पढ़ते थे और सुमो गाड़ियां देखने को कम मिलती थी और जोई देविलाल ने गाओं में जो सभा था उसका जो समय था उसमें वो चार घंटे करीबन लेट पहुँचे थे और चार घंटे बाद एक बड़ा विसाल काया करती हमारे गाउं की चोपाल में बीच में पहुँची थी और ताओ देविलाल के जैकारे लगे थी वो थोड़ा सा बोले थे और जो भी बोले वो मुझे आज याद नहीं है लेकिन ताओ देविलाल का वो चेहरा मुझे हमेसा याद रहा और बाद में पता चला कि उनके देरी का आने का कार्ण ये था कि उनके एक परिचित हमारे महीडू का एक प्रिवार है उसमें वो आये थे वहीं पर उन्होंने खाना खाया था और उहां पर चुर्मा खाने के बाद वो अराम करने लगे और उनकी आँख लगी और उसके 조ाब चार घंटे बाद वो आँख खुली तुजनसवा में वो पहुंचे अब इसके बाद मेरे बड़े होने और चोटालाज साब की सरकार आने तक जो बुद्धी का विकास है दोस्तों वो होता रहा उसके बाद की करीबन सारी राजनिती घटनाएं दिमाग में योंकितों हैं और जो नहीं है वो किताबों में मिल जाती है और अगर हरियाना के विकास के लिए चोदरी बंसिलाल को हमेशा याद किया जाता है तो चोदरी देविलाल को हरियाना में इसलिए याद किया जाता रहेगा क्योंकि उन्होंने आम आदमी को ये हसास करवाया कि सरकार असल में ये बाबो ये अफसर लोग नहीं होते हैं सरकार तो असल में वोटर होती है वोटर के हाथ में असली पावर है उन्होंने आम आदमी को ये ताकत दिखाई दोस्तों कि वो अफसर को खुदा ना समझे बलकि अफसर की कुर्सी के सामने एक ग्रामिन एक दिहाती आदमी जाकर अपना काम कहने और करवाने की हिम्मत रख सके एक तरीके से कहें तो उन्होंने आम आदमी को यह बताया कि सरकार उनके लिए है और असली सरकार वही लोग है दूसरा ताव देविलाल को हमें साथ शुनोतियां सिविकार करने के लिए जाना जाता रहेगा उनकी टकर का कोई दूसरा लाल या ऐसा नेता हरियाना में नहीं आपको मिलेगा जिन्होंने इतनी जगों से जाकर चुनाव लड़े हों और हार जीत की चिंता किये बगहर लड़े हों हाँ इतना जरूर है कि जिन से चोदरी देविलाल हारे वो जीवन में जरूर बड़े नेता बने और चोधरी बंसिलाल की बात कर लें या चोधरी वेजिलाल की बात कर लें बुपेंदर सिंग उड़ा की बात कर लें प्रोफेसर चतरपाल की बात कर लें सब ने चोधरी देविलाल को हराया और ये उनके जीवन की एक बड़ी उपलब्दी माने गई राजनिती में वो आगे बढ़े और इतना बड़ा हर्दे के वल चूदरी देविलाल का ही हो सकता था दोस्तों कि प्रोफेसर चतरपाल जी से हारने के बाद उन्होंने उनको फोन करके कहा कि प्रोफेसर साब चाए मेरे घर पे पियोगे या पिलाओगे इतना बड़ा हर्दे उनका था हाजीत से बिलकुल उपर उठे हुए इनसान वो थे और आप किसी के भी राजनिती समर्थक हो सकते हैं दोस्तों विरोधी भी हो सकते हैं और हरियाना में हर इनसान किसे ने किसी राजनिता से व्यक्तिकत जुड़ाओ रखता है इसलिए कि राजनिता के तोर पर किसी को समझने के चक्कर में हम ज़्यादा पढ़ेंगे भी नहीं लेकिन राजनिती की बातों में जो इस सलसला हरी भूमी टीवी पर सुरू किया है दोस्तों इसमें 10-20,000 लोगों का एक ऐसा समू हरियाना में बन गया है जो राजनितिक समझ के दाएरे में घटनाओं और वैक्तियों को परकने की कोसिस करते हैं ये हरियाना में हरी भूमी टीवी के मादम से आपने और हमने मिलकर एक नई परंपरा त्यार कर दी है कि राजनितिक और राजनितिक समझ के जरिये से देखना होगा एक राजनिता के भक्त के तोर पर हम देखने लग जाएंगे तो बहुत सारी चीज़े पीछे चूट जाएंगी मैं इसके लिए भी आपको बढ़ाई देता हूं कि आप उस चुनिंदा हजारों लोगों में सामिल हैं जो राजनितिक और राजनितिक दर्ष्टी से समझने की कोसिस करते हैं और मैं इसका एक पादम बना हूं इसके मुझे हमेशा खुसी रहेगी ताउ देविलाल को पंजाब हर्याना और राजस्तान के जनता दोस्तों कई नामों से पुकारती हैं कोई उनको उस दोर में पंजाब के सिरी कह देता था कोई नेता कह दिया करता था फिर ताउ देविलाल तो सबने ऐस पुकाराई उनको कि जगत्ताओं हो गए वो और अधिकतर लोगों ने यही पता है कि उनका जो जन्म है वो चोटाला गाओं में हुआ था लेकिन सिरसा में मेरे एक पत्रकार साती है प्रमोध कुमार जी प्रमोध कुमार ने सबसे पहले एक बहतरीन रिपोर्ट चोदरी लोगाओं वहां पर उनका जन्म हुआ था और आज भी उन लोगों ने चोदरी देविलाल की यादों को योंका तो सहिज कर रखा हुआ है आगे हम इस बारे में बात करेंगे उससे पहले परमोध कुमार जिससे इजाज़त लेकर आपके लिए उस रिपोर्ट का ये हिस्सा दिखा रहा हूँ ताकि आप उस जन्म सतली को देख सके जहां पर चोदरी देविलाल का जन्म हुआ था नमस्कार मैं परमोध कुमार इस समय मौझूद हूँ राजस्थान के जिला हनुमानगड के गाउं अमरपुरा जालू खाट में और मैं आपको तस्वीरे दिखा रहा है इस मकान का इत्यास बताऊंगा तो आप भी हरान हो जाएंगे इस देश में किसानों के मसिया कहे जाने वाले जन्नाएक चोदरी देविलाल को को नहीं जानता यह वो जिखे हैं जहां पर चोदरी देविलाल जी का जन्नाएक लाल ने लाल के लिए से अपनी किसान की आवाज बुलंद की उस लाल का जन्नाएक इसी मकान में हुआ है आज हम मैं यहां आया हूँ आप लोगों के साथ मुझे बड़ा मंद से मुझे ऐसा महसूस होता है कि मैं आज उस दर्टी पे कड़ा हूँ जिस दर्टी पे हिंदुस्तान के किसान की ओवाज को बुलंद करने वाले एक देवता रूपी जो और देवलाल ने जन्नाएक लिया था आज भी किसान उन्हें बगवान की तरह पुझता है यह किसाफ़े मैं मानता हूँ किसान मसिया भी थे और किसानों के बगवान थे किसान की ओवाज को बुलंद और किसान की दर्ट को समझने का काम करते थे पता नहीं है कि इत्यास के अंडर क्या-क्या लिखा गया है क्या-क्या लिख़ा जाएगा गर्यक्त कई आज आपके सामने है अममीद करता हूं इसे अरभिना का हर केसान ये जिग इस चीज guten ready-łada-ल-ल क्षीड देख को देखें और सुनेगा मुझे फिर पास शब्द नहीं है कि मैं क्या प्यान करूं कि मैं यहां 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 मुझे कैसा मैसूस हो रहा है आज हम उस जगह मौजूद हैं जहां चोदरी देविलाल का जन्म हुआ जहां यहां यह गाउं है अमर्पुरा जलू खाट जहां इस घर में है चोदरी देविलाल का है वो जन्म हुआ है आज हम इस गाउं में एक ग्राउंड रिपोर्ट करने आये हैं हमारे साथ काफी लोग मौजूद है और खास बात यह भी है कि अमर्पुरा जलू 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 राम मूंड अमर्पुरा जलू जलू राम मूंड है यह जन्नाईक चोदरी देविलाल के नाना थे और उनका जन्म है वो ननिहाल में हुआ था कहीं न कहीं इस पूरे गाउं में जब हम इस गाउं में आ रहे थे तो हमें एक बोर्ड दिखाई दिया जिस पे लिखा हुआ था चोधरी देवी लाल मारग मैं आपको दिखा रहा हूँ तस्वीरें जहां जन्ना एक चोधरी देवी लाल का जन्म हुआ वो मकान दिखा रहा हूँ जहां जन्ना एक चोधरी देवी लाल ने जन्म लिया और खास बात ये भी है कि इस मकान के जो मालिक है मदनलाल मून उन्होंने इस पूरे मकान से मातर वो जगह है उसको बिल्कुल भी नहीं छेडा आप देख रहे हैं कि वो कच्चा मकान आज भी बरकरार है लिपाई पुताई है वो लगातार की जाती है इसकी उनका मानना था कि यहां यह जगह इत्यासिक है जहां चोधरी देविलाल ने जन्म लिया और वो नहीं चाते थे कि इस मकान को तोड़ करके यहां कोई निया निर्मान किया जाए दादा जी थे हमारे यहां पर मदनलाल जी मौंग वो उनके थोड़ा खेले थे उनके साथ तो वो ही बताया करते थे कि यह वो साड़ है जिसके अंदर चोधरी देविलाल पैदा हुए और उनकी याद है हमें कि वो जब मैं तो छोटा था जब वो परदान मंत्री बने थे तो वो मारे गाम में आयते पूरा लावलस कर लेंके तब भी यह बात इची थी कि आपने आमें बताया नहीं कर तो अगर मैं आपको बताके आता तो बताया आप का किता खर्चा लग जाता हूए मैं मुझे पता है मेरा ननियाल की ताग पैसे वड़ा है मैं उनका बेकार का खर्चा नहीं लगाना चाहता है मैं उनसे मिलना चाहता हूं दिल से और वो उनकी ऐसी ही सोच थी और काफी बार वो यहां आए यह दादा जी की इच्छा थी कि जब तक मैं जिन्दा हूं तब तक तो चोधरी देविलाल जिस मकान में पैदा हूए है मैं वो मिटाने नहीं दूँ इसमें एक बहुत बड़ी अस्ती पैदा हुई थी तो वो उसी तोर तरीके से समाल के रख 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 है बाकी तो सारे मकान पके पैदा आपने चोधरी देविलाल के जनम स्थान के दरसन कर लिये दोस्तों और उनके जीवन का एक बड़ा हिस्सा दरसल संगहरस में बीता राज जब भी आया वो उसका उप्योग दूसरे राजनेताओं की तरह नहीं कर पाए क्योंकि राजपूरा चला ही नहीं उनसे और इनके संगहरसों की जो सरुवात है वो 1927 में हो गई थी दोस्तों और उस समय चोधि देविलाल के आई उप 15-16 साल की थी वो किसोर थे और जब वे चोटाला गाउं से 20 मिल दूर मंडी डव वाली स्कूल में पढ़ते थे तो छुटियों में घर आये हुए थे गाउं में पंचायत हो रही थी और पंचायत में तीन सदसे उस समय थे मनीराम सिहाग जी, हरीराम गोदारा जी और जैलदार खान साब सुलेमान कां डिस्टिक बौर्ड के सदसे भी इसके साथ थे मनी राम सियाग जी चोजरी देविलाल के रिस्ते में चाचा लगते थे और पंचायत में ही सकूल के विदारती देविलाल ने बड़े ही सरदावाओ के साथ उन से ये वोजारिस की कि आप तीनों साहिबान पंच होने के साथ साथ जिला बोर्ड के भी मेंबर हो और कम से कम आप लोग हमारे गाउं में मीडल स्कूल तो खुलवाई दो ये बात दो जो लोग थे उन्होंने तो गिरहन कर ली लेकिन चोदरी हरी राम को ये बात अच्छी नहीं लगी कि इतना चोटा सा बच्चा पंचायत में अपनी बात रखने की हमाकत कर सके और वो भी जिला वोड की सदस्यों के सामने तो उन्होंने भरी पंचायत में कहा दिया कि बच्चों अगर ये सब लोग पढ़ लिख जाएंगे तो हमें कुन पूछेगा बालक देविलाल उस समय तो इसा बात का जवाब नहीं दे पाए लेकिन चोदरी हरी राम की इस बात ने इस नीती को जरूर लिख दिया दोस्तों कि ये बच्चा बड़ा होकर कुछ ना कुछ ऐसा करके दिखाएगा जो फिर अपने आप में एक इतियास बनाया वो आप सुब के सामने है चोदरी देविलाल अक्सर बताते थे कि जियून में मिले तमाम अनुभव में से ये एक अनुभव ऐसा था जो खरोट से घाव बनता चला गया और जब भी जियून में मौका मिला मैंने उस घाव को भरने की कोशिस की ये चोदरी देविलाल के जियून का एक टर्निंग पॉइंट आप कह सकते हैं दोस्तों इसलिए हमें कभी ऐसे बोलने ही बोलने चाहिए उसके बाद एक दूसरा परसंग भी वो अक्सर सुनाते थे दोस्तों डबवाली स्कूल की छूटियां चल रही थी उसमें और चोदरी देविलाल अपने घर आये हुए थे और उस समय चाहिए बड़ा परिवार हो चोटा परिवार हो बच्चों को भी खेती काम में काम हाथ बटाने पड़ते थे ठीक ठाक जबीदारी चोई देविलाल के पिता की थी और खेतों में उपच की देखवाल करने के लिए उनके पिता जी ने मुक्तियार रखा हुआ था और मुक्तियार का नाम जिंटा था पुराने लोगों को पता होगा कि मुक्तियार के नीचे फिर मुझारे काम करते थे कई-कई खेत होते थे तो कई-कई मुझारे होते थे उन पे एक मुक्तियार होता था देविलाल की उपस्तिती का लाब उठाती हुए एक दिन जो मुक्तार था जिन्टा उसने एक मुजारे के खलियान की बटाई करवा कर अनाज घर पर मंगवा लेने का काम देविलाल को सूंप दिया देविलाल जी भी खुसी खुसी खेत में चले गए और खलियान जो था उसमें अनाज की जो धेरी लगी हुई थी और एक सतर साल का बुजूर्ग हरीजन मुजारा अनाज की धेर के पास ही मायूसा बेठा सब बटवारा देख रहा आता जमीदार मालिक के पड़े लिखे बेटे देविलाल भीवा मुझूद थे तो उसको देखकर जमीदार मालिक एक बार सक पुकाया और लेकिन धिरे धिर तुलाई होने लेगी उसके आंकों की सामने सारे दाने तुले तुलारे से लेकर गाउं के मिरासी, डाकोत, चोगिदा सबके नामों पर खलियान का सारा अनाज चोटी-चोटी डहरियों में बदला, लेकिन मुझारे के नाम की डहरी उसमें नहीं थी, घुटने मोड कर लास्ट तक वो उदास खलियान के किनारे पर बेटा सब देखता रहा, और जिसके आसंका थी वही होता देखकर, वो बुज सहने भर की देर थी कि देविलाल ने आग्या दे दी कि मुझारे के नाम के भी पांच मंड के अनाज की डहरी अलग से बना दो, बुड़े किसान की बुजी आंकों में एक शमक आ गई चोधरी, तेरी हजार उमर हो, तू धेर सारी पढ़ाई करे, तेरे नाम के नगाडे मुशल लेकर आ गया, और वो सीधा जो तूड़ा था उसकी तरफ पहुचा, और उसमें वो लाठी मारने लगा, थोड़ी सी देर में एक चतुर जासुस के तरह से उन्होंने, जो मुझारे ने चोरी का अनाच्छी पारकता उसको ढूड निकाला, बुडे मुझारे की नसो मांगने तक की हिमत नहीं बची थी, बस आँखों से आँसु निकल कर जमीन पर टक रहे थी, अब देविलाल से रहा नहीं गया, उन्होंने मुझार से कहा कि क्या हुआ, जो पांच मन अनाच इसने च्छिपा भी लिया, इसके भी बाल बच्चे हैं, इसने भी काम किया है, पांच मन अनाच से पेट थोड़ी पलता है, यह कहकर दस मन जो अनाच था, उस मुझारे के खलियान में छोड़ कर वापिस आ गया, मुक्तार वहाँ तो चोदरी साब के बेटे की बात थी, कुछ नहीं बोला, लेकिन आते ही पिता को सिकायत लगानी थी, चोई देविलाल क के लिए कराते ही, पिता से उन्होंने डाट खाई, लेकिन एक सबक जीवन में उनको मिल गया दोस्तों कि गरीब की ये सारी दुनिया दुस्मन होती है, क्यों यही एक वज़य थी, कि वो राजनिती में आए और कुछ बदलने की कोसिस की, कितना बदल पाए, ये अलग बात लेकि चोजे देविलाल हमेशा जो उनका मन था, वो दूसरों के लिए धड़कता था, उनका दिल धड़कता था, उसमें अंग्रेजों का रास्ता जमीदारों को खुस करने के लिए, अंग्रेज जमीन के जो बड़े-बड़े मालिक थे, उनको राव साब, राय साब, जेल पोसादी किताबों से नवाजा करते थे, और इसी वज़े से जब भी देश में आजादी का सवाल उठा, तो इस वर्ग ने सामोईक रूप से अंग्रेजों की हिमायते की, और असल में जमीदार जागिरदारों की पूरी जमात का रिस्ता अंग्रेजों के साथ, सासक और सा इसान, मुझारों को इनसान समझने से भी इंकार करने लगे थे, देश को लंबे समय तक गुलाम बनाये रखने में इस जो पीडी का योगदान है, वो विदिस्यूज इतना ही आप कह सकते हैं और विडमना देखिये दोस्तों की इसी किसम के सामन्ती प्रिवार में जनम लेने के कारण, चोदरी देविलाल को एक साथ दो मर्चों पर लड़ाईन लड़नी पड़ी, पहले तो सामन्ती वव्यस्ता के चुंगल में फसे देहातियों को निकालना, और फिर देश की आजा पहलवानी के दाव पेचों के साथ उन्होंने हार जीत के सबक सीखे और इसके साथ राजनीती का भी एक सबक सीखा, आपने उसके बारे में बहुत कम सुना होगा कि कैसे पहलवानी उनको राजनीती में लेकर आई, कैसे पहलवानी उनको राजनीती के सबक सिखाए दोस्तो आज अगर हम बात करेंगे तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा ये कल हम उनके पहलवानी के शोक और राजनीती के सबक पर चर्चा करेंगे तीन बजे हमारे मुलाकात होती रहेगी दोस्तों थोड़ा सा विलंबुआ परिवर्ग जिम्मेदारी के वज़े से सीरीज में आने का लेकिन हम कोशिस करूँगा कि ये कंटीनू चारी रहे और चोई देविलाल की बाते हम जानते रहें इसके साथ ये बहुत जरूरी है दोस्तों कि आप कमेंट करके मुझे बताते रहें कि ये दिसा सही है ये वीडियो सही है कोई इसमें गलती रह गई हो तो आप कमेंट करके दुरुस्त कर सकते हैं कोई ऐसी जानकारी हो जो आपको पता हो तो वो भी आप कमेंट करके बताया करें और कुछ ना हो तो कम से कम अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सेवाशी दे दिया करें इससे हुसला बढ़ता है शुक्रिया फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में नमस्कार